जब से मोटर वहिकल एक्ट लागू हुआ है तब से ही ट्रैफिक विवस्था कुछ ज़ुस्त दुरुस्त सी नजर आ रही है और देश में हर जगा हर शहर में हर चौराहे पर पुलिस बलतेनाथ है ट्रैफिक पुलिस देनाथ है और इसके साथ ही ट्रैफिक की मुहीम से संभलने में और लोगों को नियमों से रूबरु करवानी में प्रशासन कि सहायता कर रहे हैं ऐसे ही कॉलिज की क्छात्रा का वीडियो वाइरल हुआ है जो की इंदौर है इंदौर का है के कई कॉलिज क open upon जूड़े हैं जो अलग अलग चौराहों पर ट्रैफिक व्यवस्था को संभालने का काम करते हैं ताकि ट्रैफिक का संचालन सुच्वारो रूप से हो सके ये छात्र चुराहों पर खड़े होते हैं और लोगों से ट्रैफिक नियमों का पालन करने की अपील करते हैं लोगों से हेलमेट पहननों को कहते हैं और ट्रैफिक पर red signal होने पर रुकने को कहते हैं और green signal होने पर जाने के लिए कहते हैं साथ ही गाड़ियों को व्यवस्थित रूप से खड़े होने में भी ये च्छात्र च्छात्राएं ट्रैफिक पुलिस की मदद करते हैं ऐसी ही एक college च्छात्रा का वीडियो वाइरल हो रहा है जो वाहन चालोकों के पास जा रही है और जिन वाहन चालोकों ने helmet नहीं पहना है उन्हें helmet लगाने के लिए कह रही है और साथ ही four wheeler driver को seatbelt लगाने का आग्रह कर रही है और जिन्होंने seatbelt लगाया है उन्हें इसके लिए धनिवाद देती हुई भी ये च्छात्रा नजर आ रही है इ एक एक करके सभी के पास जा रही है और उनसे हेलमेट लगाने का आक्रह कर रही है जिन्होंने हेलमेट लगाया है उन्हें ये धन्यवाद कह रही है और जिन फोर विला चालकोंने सीट बेल्ट लगाया है उन्हें भी इस छात्रा का धन्यवाद देने का अदास कुछ जुदा पास आही है जो लोगों को काफी पसंद आ रहा है और ये छात्रा इंदौर की ट्रैफिक व्यवस्था को सुचारू रूप से संचालित करने में ट्रैफिक पुलिस की मदद कर रही है और छात्रा का ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है जिसे काफी पसंद दिया जा रहा है subscribe our channel and press the bell icon for more updates